नमस्कार दोस्तों, इंडियास ग्रोइंग मिलिट्री पावर यूट्यूब चानल के एक और जानकारी भरे विडियो में आप सभी का स्वागत है। आप सब जानते है कि तेजस माक टू फाइटर जेट प्रोग्राम को सरकार की तरफ से फंड्स दे दी गई है और इसके तुरंत बाद ही इस प्रोग्राम में तेजी देखी जा रही है। किया जा सके। अब ये ताकतवर इंजन कौन सा होगा आप सब के मन में जरूर ये सवाल आ रहे होंगे। ये इंजन कोई और इंजन नहीं बलकि AMC ये 5th generation stealth fighter के लिए बनाई जाने वाली 110 kN class के इंजन है जिस इंजन को बनाया ही ऐसे जाएगा कि उसका इस्तेमाल हमारे खुद के बनाई हुए स्वदेशी हर एक fighter jet में किया जा सके जिससे इन सब fighter jets की ताकत और बढ़ Mark 2 fighter jet को अभी से भविश्य के अपग्रेड को ध्यान में रखकर विक्सित किया जा रहा है ताकि जब भविश्य में इसको अपग्रेड करने की जरूरत पड़े तब कोई समस्या न पैदा हो पाए। अब भारत जितने fighter jet विक्सित कर रहा है स्वदेशी तोर पर चाहे वो तेजस Mark 2 हो, AMCA Mark 1 हो या फिर नौसेना के TADBF यानी की twin engine deck based fighter हो सब में अमरीकी F414 engine का इस्तिमाल किया जाएगा जिसका मौझूदा थरस्ट 98 किलन्यूटन है और जिसको भारत में 80% technology transfer के साथ बनाया जाएगा, अमरीकी F414 engine पर फिलहाल अमरीका से बातचीत चल रही है, हालां कि अमरीकी सरकार ने इस पर सामायक रोक लगाया है, इसका कारण ये है कि वो फिर से इस deal को एक बार re-verify करना चाहते है अब अमरीका के इसी ideal re-verify को देखते हुए और भविश्य के जरूरतों ध्यान में रखकर, DRDO और ADA इन विमानों में परिवर्तन और अपग्रेड के गुंजाइश बड़े पैमाने पर रख रही है और इन सब अपग्रेड को सही तरीके से करने के लिए इन फाइटर जेट्स को एक ताकतवर इंजन की भी जरूरत पड़ेगी और हम फिर से अमरीका के चाहगुन में नहीं फसना चाहते है इसलिए DRDO और ADA इन जेट्स में modular engine bay का इस्तेमाल करने वाली है जिससे इन सब फाइटर जेट्स को भविश्य में अपग्रेड के दोरान नए 110 किलन्यूटन इंजन से लेस किया जाएगा अब कई लोगों के मन में ये सवाल जरूर आएंगे कि ये जो नए 110 किलन्यूटन थरस्ट के इंजन हम बनाने जा रहे है वो क्या साइज, डाइमेंशन और वजन में अमरीकी F414 इंजन का बराबर होगा क्योंकि अगर नए 110 किलन्यूटन थरस्ट के इंजन में थोड़ा बहुत भी डाइमेंशन या वजन में फरकाता है तो पूरे फाइटर जेट के डिजाइन पर असर पड़ेगा और हमें इंजन बे एर इंटेक एग्जॉस्ट सब में चेंज़स करने पर सकते है जो की एक ज तो यहां पर हमारे सभी दर्शकों को हम बता दे DRDO और ADA की तरफ से जो जानकारी मिल रही है उसमें ये कहा जा रहा है कि नए 110 किलन्यूटन थरस्ट के इंजन का साइज, डाइमेंशन और वजन बिलकुल अमरीकी F414 इंजन का बराबर होगा जिससे इंजन बे या फिर एर किसी में भी कोई भी चेंजर्स करने की आबश्यक्ता नहीं पड़ेगी अब अगर टाइमलाइन की बात की जाए तो ये नए 110 किलन्यूटन थरस्ट के इंजन हमें साल 2035 के बाद शायद इन सब विमानों में खास कर तेजस मार्क 2 में देखने को मिल सकता है क्योंकि ये 110 किलन्यूटन थरस्ट के इंजन के लिए ब्रिटिश कंपनी रोल्स रॉइस या फिर फ्रेंच कंपनी साफ्रन के साथ मिल कर बनाया जाएगा अब इस नए इंजन का इंटिलेक्चुल प्रॉपर्टी राइट्स भारत के पास रहेगा इस से भारत इस इंजन को अपनी नौसिना भी इस इंजन पे दिल्चस्पी दिखा रही है और वो अपने TADBF में इस 110 किलन्यूटन थरस्ट के इंजन का इस्तिमाल करना चाहती है क्यूंकि TADBF एक कारिया बेस्ट फाइटर होगा और कारिया बेस्ट फाइटर को एक सिंपल फाइटर एरक्राफ्ट से ज्य अब तेजस माक 2 प्रोजेक्ट के बारे में अब खबरे ये भी आ रही है कि इस फाइटर को दो चरणों में विक्सित किया जाएगा पहले चरण में अमरीकी F414 इंजन का इस्तिमाल किया जाएगा और दूसरे चरण में ये नए स्वदेशी 110 किलन्यूटन थरस्ट के इंज से अक्विप वेरियंट को अपग्रेड करके नए 110 किलन्यूटन थरस्ट के इंजन को लगाया जाएगा अब समय ही बताएगा कि इन सब फाइटर जेट प्रोग्राम्स और हमारे इस नए जेट इंजन प्रोग्राम कैसा चलता है और ये दोनों आपस में ताल मेल रख पाते है या नहीं आज के लिए बस इतना ही उमीद करते है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को अंध तक देखने के लिए धान्यवाद देखते रहिए इंडियास ग्रोइंग मिलिटरी पावर जय हिंद